हेलो गाइस, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बेसिक रूप से बात करने वाले हैं कैंडल के स्ट्रक्चर पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कैंडल के बेसिक रूप को समझने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि बिना बेसिक को जाने हुए हम कोई भी कदम नहीं उठा सकते। तो दोस्तों अगर आप भी स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करने की सोच रहे हैं तो उससे पहले आपको कैंडल्स के बेसिक के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बिना कैंडल के बेसिक के बारे में हम लोग ना ही चार्ट आइडेंटिफिकेशन कर पाएंगे, ना ही हम लोग कैंडल्स को पढ़ पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बेसिक रूप से कैंडल के बारे में समझने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों कहीं पर भी स्किप किया तो शायद आपका कोई भी टॉपिक छूट जाए, तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि कैंडल जो होती है उसकी एक नॉर्मल डिफिनेशन क्या होती है, कैंडल को हम लोग किस प्रकार पढ़ते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग कैंडल के बेसिक डिफिनेशन के बारे में अगर बात करें तो उसकी डिफिनेशन होती है कि कैंडल आपकी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, ठीक है, एक हरी और एक कैंडल आपकी होती है लाल, ठीक है। जब एक कैंडल हरी होती है, मतलब कि जब एक कैंडल आपकी हरे कलर की होती है तो वह यह दिखाता है कि मूल्य ऊपर बढ़ रहा है, मतलब कि कैंडल बुलिश है, मतलब मूल्य ऊपर बढ़ रहा है, ठीक है। और जब एक कैंडल आपकी लाल कलर की होती है तो वह यह दिखाता है कि मूल्य नीचे जा रहा है। तो दोस्तों इसकी बेसिक डिफिनेशन आपकी ये है। अब हम लोग इसे एग्जाम्पल के रूप में Step BY Step समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आगे सबसे पहला आपका एग्जाम्पल क्या है, यहाँ पर आप लोगों को कितनी कैंडल्स दिखाई दे रही हैं, एक और दो। यहाँ पर कितनी कैंडल्स हैं, एक और दो। यहाँ पर मतलब कि दो, टोटल कितनी है, दो कैंडल्स हैं। दोस्तों आपका चाहे बैंक निफ्टी का चार्ट हो, चाहे निफ्टी का चार्ट हो, चाहे फिन निफ्टी का चार्ट हो, कोई भी चार्ट हो, आपको उसमें सिर्फ और सिर्फ कितनी कैंडल्स देखने को मिलेंगी, आपको सिर्फ दो कैंडल्स देखने को मिलेंगी। एक आपकी हरी होगी और एक आपकी लाल होगी, मतलब कि एक आपकी ग्रीन कैंडल होगी और एक आपकी रेड कैंडल होगी। इसके अलावा क्या आपको कोई और कैंडल दिखाई पड़ती है? तो इसका जवाब होगा नहीं, क्योंकि हमारे चार्ट में सिर्फ कितनी कैंडल दिखाई पड़ती हैं, दो, एक हरी और एक लाल। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, <clears throat> जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपकी ये कैंडल कौन सी है, हरी कैंडल, तो इस कैंडल को हम लोग क्या कहेंगे, इस कैंडल को हम लोग बुलिश कहेंगे, क्योंकि ये दोस्तों ऊपर से नीचे तक बिल्कुल प्योर हरी है, इसमें कहीं पर भी बिक या शेडो नहीं है। इसी प्रकार आपकी दूसरी कैंडल्स कौन सी है, रेड, तो इस कैंडल को हम लोग क्या कहेंगे, इस कैंडल को हम लोग कहेंगे बियरिश कैंडल, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर भी कहीं पर भी आपकी ऊपर या नीचे की साइड में कहीं पर भी कोई भी बिक नहीं है। तो दोस्तों जब एक पूरी कैंडल आपकी ग्रीन कलर की या फिर रेड कलर की फॉर्म होती है तो उसे हम लोग बुलिश या बियरिश कैंडल कहते हैं। अब दोस्तों बिक क्या होती है, ये कहाँ पर लगी होती है, इसका मतलब क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग आगे वाले पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों I hope यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हमारे मार्केट में मुख्यतः कितने प्रकार की कैंडल होती हैं, आपकी दो प्रकार की कैंडल होती हैं। एक कौन सी होती है, एक हरी होती है, एक होती है आपकी लाल, ठीक है। हरी कैंडल्स को हम लोग क्या कहते हैं, मुख्यतः बुलिश कहते हैं, और आपकी जो रेड कैंडल होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, बियरिश कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप चलते हैं आगे। अगला दोस्तों पार्ट आपका है ये, ठीक है। इस पार्ट में हम लोग क्या समझने वाले हैं कि जो एक कैंडल होती है उसका स्ट्रक्चर, उसके अंदर कौन-कौन से पार्ट होते हैं जो कि हमें समझने बहुत ही ज़रूरी हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमने एक ग्रीन कलर की कैंडल ली हुई है, आगे आपका रेड कैंडल भी है, तो पहले इससे समझते हैं फिर उससे समझेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये जो आपकी ग्रीन कलर की कैंडल है इसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं, क्या-क्या समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि ये जो आपका मिडिल एरिया है, बीच वाला हिस्सा है, इस हिस्से को हम लोग क्या कहते हैं। तो दोस्तों इस हिस्से को हम लोग कहते हैं बॉडी, कैंडल की बॉडी। इस हिस्से को हम लोग प्योर रूप से कैंडल्स की बॉडी कहते हैं। अब दोस्तों आप लोगों को दिखाई पड़ रहा होगा कि इसके ऊपर भी छोटी डंडी सी है और इसके नीचे भी एक डंडी सी है। तो इस डंडी को क्या कहते हैं और इस डंडी को हम लोग क्या कहते हैं। तो दोस्तों इस डंडी को हम लोग कहते हैं शैडो, या फिर आप लोग बिक भी बोल सकते हैं, ठीक है। शैडो बोल सकते हैं, बिक बोल सकते हैं, टेल बोल सकते हैं, मतलब कि ये कैंडल की क्या है, पूंछ है, ठीक है। ये कैंडल की बिक है, ये जो डंडी की तरह दिखाई पड़ रही है ये कैंडल की क्या है, बिक है या फिर शैडो है। आपको आप लोग अपने समझने के हिसाब से कुछ बोल सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये जो ऊपर की साइड में, ये ऊपर की साइड में जब अगर बिक निकली होती है या शैडो निकली होती है तो ऊपर की साइड में जो निकली होती है उसे हम लोग अपर शैडो कहते हैं। क्या कहते हैं, अपर शैडो। इसी प्रकार कैंडल्स के नीचे अगर जो आपकी बिक है, जो शैडो है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग लोअर शैडो कहते हैं, मतलब कि लोअर विक कहते हैं, ठीक है।
अब दोस्तों इतना समझिए। अब बात करते हैं इसका हाई क्या होता है, लो क्या होता है, ओपन और क्लोज क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, आपका हाई लिखा हुआ है, क्लोज लिखा हुआ है, ओपन और ये नीचे की साइड में लो लिखा हुआ है। इनका क्या मतलब होता है? तो दोस्तों इनका मतलब बेसिक रूप से ये होता है कि जैसे ये लिखा हुआ है यहाँ पर ओपन, ठीक है, ये ओपन लिखा हुआ है और ये कहाँ पर एरो दिखा रहा है, यहाँ पर इसका एरो दिखा रहा है। तो मतलब ये हुआ कि कोई भी कैंडल थी जो यहाँ पर ओपन हुई, ठीक है, और यहाँ पर ओपन होने के साथ वो ऊपर गई और यहाँ पर वो क्या हुई, क्लोज हुई। तो यहाँ पर क्या हुई, क्लोज हुई। तो ये क्या हो गया, ये इसका ओपन एरिया हो गया, मतलब यहाँ से ये ओपन हुई, मान लीजिए पाँच रुपये पर ये ओपन हुई और ये ऊपर गई, क्लोज कहाँ पर हुई, यहाँ पर हुई, और यहाँ पर इसका रेट क्या हो गया, दस हो गया। तो मतलब क्या हुआ, कोई भी कैंडल पाँच रुपये पर ओपन हुए और दस रुपये पर क्लोज हुआ तो वो क्या हुआ, उसका रेट बढ़ा। और हमने पीछे क्या पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि कोई भी अगर कैंडल ऊपर की साइड जाती है तो उसका रेट बढ़ता है, ठीक है। तो मतलब उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग बुलिश कैंडल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, बुलिश कैंडल में क्या हुआ, यहाँ पर पाँच रुपये पर ओपन हुई और दस रुपये पर क्लोज हुई, तो ये क्या होगी, ये आपकी एक ग्रीन कलर की कैंडल हो गई, ठीक है। अब ये हो गया। अब हाई और लो क्या होता है इसका, तो दोस्तों यहाँ पर हमने ओपन और क्लोज समझ लिया, इसकी अपर शेडो और लोअर शेडो, लोअर शेडो समझ लिया, इसकी बॉडी क्या है वो समझ लिया। अब बात करते हैं इसके हाई और लो की। अब दोस्तों मान लीजिए जैसे ये कैंडल यहाँ, मान लीजिए कोई ये कोई एक नई कैंडल है जिसका ओपन यहाँ पर हुआ, ठीक है, जो कहाँ पर ओपन हुई, जो आपकी यहाँ पर ओपन हुई। एक सेकंड दोस्तों, हम्म, कहाँ गया, जो यहाँ पर मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर कोई भी कैंडल ओपन हुई, ठीक है, तो जैसे ये ओपन हुई तो सबसे पहले क्या हुआ, मार्केट थोड़ी आपकी जो कैंडल है वो थोड़ी नीचे गई, थोड़ी नीचे गई, ठीक है। अब नीचे जाने के बाद फिर ऊपर आई और ऊपर आते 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 कहाँ तक गई, यहाँ तक गई, ठीक है। अब यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से सेलर बैठे हैं तो यहाँ से मार्केट सॉरी आपकी कैंडल जो है फिर नीचे आई, यहाँ तक नीचे आई, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे आने के बाद यहीं पर आके क्या हो गया, कैंडल आपकी क्लोज हो गई। तो कहने का मतलब क्या है, जैसे आपकी पाँच मिनट की कोई भी कैंडल है, ठीक है, <clears throat> जैसे आपकी कोई भी पाँच मिनट की कैंडल है तो वो ओपन हुई और ओपन होने के साथ साथ वो नीचे भी गई, नीचे भी गई, जो यहाँ तक आई कैंडल, तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर इसने अपना लो बनाया, ठीक है, और ऊपर कहाँ तक गई, ऊपर यहाँ तक गई। यहाँ पर इसने क्या बनाया, अपना हाई बनाया, और यहाँ पर अपना इसने क्या बनाया, लो बनाया। लेकिन ओपन कहाँ पर हुई थी, यहाँ पर हुई थी, और क्लोज कहाँ पर हुई, यहाँ पर हुई। तो कहने का मतलब इसने अपने पाँच मिनट के टाइम में इस एरिया तक नीचे गई और इस एरिया तक ये कैंडल आपकी आपकी ऊपर गई। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि इस एरिया तक जो नीचे गई तो ये इसने अपना लोअर एरिया बना दिया, और इस एरिया तक यहाँ तक ये ऊपर गई तो इसने ये अपना हाई बना दिया, ठीक है। I hope दोस्तों इतनी बात आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ गई होगी। हम बहुत ही सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों चलते हैं आगे क्या होता है। ये हो गई आपकी ग्रीन कलर की कैंडल, ठीक है। अब आगे क्या है, रेड कलर की कैंडल। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ डिफरेंस मालूम पड़ेगी जो अभी हम आपको बताएंगे। पीछे हमने क्या देखा, ग्रीन कलर की कैंडल, अब आपके सामने क्या है, रेड कलर की कैंडल, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या है, वही सीधी सी बात है, जो बीच वाला पार्ट है उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग बॉडी कहेंगे, ठीक है। ऊपर की साइड में अगर कोई बिक निकली हुई है, ये जो दोस्तों बिक निकली हुई है इसे हम लोग क्या कह सकते हैं, शेडो भी कह सकते हैं, टेल भी कह सकते हैं, मतलब कि पूंछ, ठीक है। तो ये जो साइड दोनों साइड में ऊपर नीचे निकली हुई हैं इन्हें हम लोग क्या कहेंगे, अगर ऊपर की साइड में है तो उसे अपर शैडो कहेंगे, नीचे की साइड में है तो उसे हम लोग लोअर शैडो कहेंगे। सीधी सी बात है, ठीक है। अब दोस्तों इसका हाई कहाँ तक है, इसका हाई ये है, इसने मतलब ये ओपन हुई और यहाँ तक गई और क्लोज होने से पहले ये यहाँ तक गई, ठीक है। ये इसका हाई और लो हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है कि ये ओपन कहाँ पर हुई, ग्रीन कलर कहाँ पर ओपन हुई थी और ये वाली कैंडल आपकी कहाँ पर ओपन हुई। यहाँ पर दोनों दोस्तों दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों में डिफरेंस ये है कि ग्रीन कलर की कैंडल जो थी वो यहाँ पर ओपन हुई थी, नीचे से ओपन होती है, और रेड कलर की कैंडल आपके ऊपर से ओपन होती है। कैसे कैसे समझेंगे, अभी समझा रहे हैं आपको। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, आप लोग बताइए हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था कि अगर कोई कैंडल नीचे से ऊपर की ओर जाती है, ठीक है, नीचे से ऊपर की ओर जाती है तो वो हमारी कौन सी कैंडल होती है, हरी कैंडल होती है, ठीक है, सीधी सी बात है। तो उसमें क्या होता है, प्राइस बढ़ता है, जैसे पाँच रुपये से कहाँ गया, दस रुपये तक गया। लेकिन हमारी जो लाल कलर की कैंडल होती है उसमें क्या होता है, उसमें प्राइस घटता है। और घटेगा तो कैसे घटेगा, जैसे मतलब कोई चीज़ बीस रुपए की है और उसे घटना है तो वो कहाँ तक घटेगी, दस रुपये तक घटेगी मान लीजिए। तो ये क्या हुआ, ये ओपन कहाँ पर हुआ था, बीस रुपये पर ओपन हुआ था, लेकिन घटकर बंद कहाँ पर हुआ, दस रुपये पर बंद हुआ। तो सिंपल सी बात है, इसका ओपन कहाँ पर होगा, ऊपर साइड में ओपन होगा और नीचे साइड में इसकी क्लोजिंग होगी। I hope दोस्तों आप लोग समझ रहे होंगे। अब दोस्तों आपको हम एक बार फिर से समझाते हैं। मान लीजिए ये जो ओपन एरिया है इसका रेट कितना है आपका, मान लीजिए पंद्रह रुपये है, ठीक है। और ये कम होते होते कम होते होते कम होते होते कम होते होते कहाँ तक आ गया, अपने क्लोजिंग एरिया तक आ गया, जिसका रेट क्या है, पाँच रुपये। तो दोस्तों ये अपने पंद्रह रुपये से घटकर पाँच रुपये तक आ गया, तो पाँच रुपये तक बंद हो गया। तो ये इसे हम लोग क्या कहेंगे, इसे हम लोग एक रेड कैंडल कहेंगे, ठीक है। अब दोस्तों इसका लो और हाई सेम वही है जैसे पहले वाली कैंडल में था कि ये अपने यहाँ पर ओपन तो हुआ, लेकिन ओपन होने के साथ साथ ये पहले ऊपर गया, यहाँ तक गया, ठीक है। और यहाँ पर जाने के बाद ये फिर से नीचे आया, नीचे आते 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 ये यहाँ तक आया। और यहाँ पर कौन बैठे हैं, यहाँ पर अपने बायर्स बैठे हैं। तो इन्होंने क्या किया, इसे ऊपर भेज दिया वापस, और यहाँ पर आके इस कैंडल की क्लोजिंग हो गई, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि ये कैंडल ओपन तो यहाँ पर हुई थी, लेकिन इसने हाई कहाँ तक लगाया, इसने हाई अपना यहाँ तक लगाया, और लो कहाँ तक लगाया, लो इसने अपना यहाँ तक लगाया। I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग बात करते हैं आगे की ओर। इतना दोस्तों आपको समझ में आ गया, अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार बैक करके दोबारा देख लीजिएगा, आप लोगों को हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, कलर डिफरेंट, मतलब कि कैंडल जो है वो डिफरेंट एक दूसरे से किस प्रकार होती है, ग्रीन और रेड वाली। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, हमने पीछे ही अभी समझाया है कि दोनों में डिफरेंट क्या है। तो दोस्तों ग्रीन कलर की कैंडल कब फॉर्म होती है, जब कोई भी किसी भी चीज़ का रेट बढ़ता है, जैसे पाँच से पंद्रह चला गया तो ये ग्रीन कलर की कैंडल हो जाएगी, क्योंकि इसमें रेट बढ़ा हुआ है। और अगर रेड कलर की कैंडल होगी तो मान लीजिए ये पंद्रह था पहले और घटकर कहाँ आ गया, पाँच पर आ गया, तो इसमें क्या हो गया, इसमें आपका रेट घट गया, तो मतलब ये रेड कलर की कैंडल होती है, ठीक है। I hope इतना समझ में आ गया होगा। और इसमें एक बेसिक आपका जो डिफरेंस है वो ये है कि रेड आपकी ग्रीन कलर की कैंडल जो होती है उसमें प्राइस का ओपन यहाँ पर होता है और रेड कलर की कैंडल होती है उसमें प्राइस का ओपन यहाँ पर होता है। मतलब कि ग्रीन में आपका नीचे से ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है, और रेड में आपका ऊपर से नीचे की ओर आएगा। तो दोस्तों इतना समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं और क्या-क्या चीज़ें समझने वाली होती हैं आपकी कैंडल्स में, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग कैंडल की साइकोलॉजी के बारे में समझेंगे कि कोई भी कैंडल है तो उसकी साइकोलॉजी हमसे क्या कहने की कोशिश कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या समझेंगे, कैंडल की साइकोलॉजी। अब दोस्तों सबसे पहले आपके सामने यहाँ पर कितनी कैंडल्स हैं आप लोग बताइए। यहाँ पर आपके दो कैंडल हैं, एक कैंडल और आपकी दूसरी कैंडल, ठीक है। अब यहाँ पर दो कैंडल हैं तो इसमें क्या हुआ, पहली कैंडल क्या है और दूसरी कैंडल क्या है आप लोग ये बताइए। पहली कैंडल है आपकी ग्रीन, दूसरी कैंडल है आपकी रेड, ठीक है। इतना समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर दोनों, दोनों में, दोनों की साइकोलॉजी क्या कहती है आप दोस्तों यहाँ पर हम लोग समझेंगे। अब आप लोग बताइए कि या कि ये जो रेड आपकी ग्रीन के ग्रीन कलर की कैंडल है, क्या ये कैंडल आपकी बुलिश कैंडल है या फिर जो आपकी रेड रेड कैंडल है क्या ये आपकी बियरिश कैंडल है। तो दोस्तों इसका जवाब आप लोग कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। तब तक हम आपको बता दे रहे हैं कि दोस्तों कैंडल्स का जो कलर होता है उसके आधार पर हम लोग ये डिसाइड नहीं कर सकते कि कैंडल आपकी बुलिश है या फिर बियरिश है। समझने की कोशिश करना दोस्तों कि कैंडल्स का जो कलर होता है उसके आधार पर हम ये नहीं कह सकते कि कैंडल आपकी बुलिश है या फिर आपकी बियरिश है। कैसे? यहाँ ऐसे, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देखिए कैंडल की ओपन, कैंडल ओपन कहाँ पर हुई, इस एरिया में कैंडल ओपन हुई, ठीक है। कैंडल कहाँ पर ओपन हुई, यहाँ पर ये ओपन हुई। इसने हाई कहाँ तक लगाया, अपना हाई इसने यहाँ तक लगाया। क्लोज कहाँ पर हुई, क्लोज ये कैंडल यहाँ पर हुई। तो क्या यहाँ पर क्या आपके सामने महसूस हो रहा है, कैंडल क्या कहना चाह रही है? तो दोस्तों कैंडल ये कहना चाह रही है कि मान लीजिए कोई भी कैंडल यहाँ पर ओपन हुई, ठीक है, यहाँ पर ओपन हुई और उसने अपना हाई कहाँ तक लगाया, यहाँ तक लगाया, यहाँ तक लगाया, ठीक है। अब यहाँ तक लगाया, उसके बाद यहाँ पर कौन बैठे हैं, यहाँ पर सेलर्स बैठे हैं। कौन बैठे हैं, सेलर्स बैठे हैं, ठीक है। मार्केट को नीचे गिराने वाले लोग बैठे हैं, सेलर्स। तो वो उन्होंने क्या किया, उन्होंने उन्होंने मार्केट को फिर से नीचे बाउंस बैक किया और यहाँ पर आके कैंडल्स आपकी क्या हुई, बंद हो गई। यहाँ पर आके कैंडल्स क्या हुई, आपकी बंद बंद हो गई। मतलब ये एरिया जो है ये एरिया आपका ग्रीन कलर का है। तो कहने का मतलब क्या हुआ दोस्तों कि ये जो ऊपर की साइड में है, यहाँ पर ये सारे क्या हैं, सेलर्स बैठे हैं। ये क्या बैठे हैं, सेलर्स बैठे हैं। तो मतलब इस कैंडल में सेलर्स का प्रभाव ज़्यादा है या बायर्स का? तो दोस्तों सिंपल सी बात है, आपकी बिग देखिए कहाँ तक हुई है, कितनी लंबी हुई है, काफ़ी लंबी है ऊपर की साइड में। तो इसमें कौन है, इसमें आपके सेलर्स एक्टिव हैं, ठीक है। दोस्तों इस कैंडल में कौन है, सेलर्स एक्टिव हैं। तो कहने का मतलब क्या है, ये कलर, ये कैंडल आपकी ग्रीन तो ज़रूर है, लेकिन किसके हैंडल में है, ये आपके सेलर्स के हैंडल में है, सेलर इसे हैंडल कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ऊपर की साइड में कौन बैठे हैं, सेलर्स बैठे हैं, और उन्होंने उन्होंने नीचे को पुश कर करके कर करके उसे कहाँ तक ला दिया, इस एरिया तक ला दिया। तो मतलब इस कैंडल में किसका पावर ज़्यादा है, सेलर्स का पावर ज़्यादा है। I hope दोस्तों इतनी बात आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। सेम सिचुएशन आपकी किस में हुई है, आपकी इस वाली कैंडल मतलब रेड कैंडल में हुई है। इसमें भी देखिए दोस्तों, इसमें आपकी कैंडल तो ज़रूर रेड है, ठीक है, कैंडल आपकी रेड है, लेकिन इसमें पकड़ किसकी ज़्यादा है, इसमें पकड़ बायर्स की ज़्यादा है। कैसे दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपका ओपन एरिया ये है, क्लोज एरिया आपका ये है, और इसका लो एरिया आपका ये है। तो कहने का मतलब आपकी कैंडल यहाँ पर ओपन तो हुई है, ठीक है, यहाँ पर ओपन हुई और ये नीचे गए, इसने सेलर्स ने इसे पुश किया, नीचे की साइड में इसे क्या किया, इस कैंडल को पुश किया और पुश करते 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 यहाँ तक आ गए। अब यहाँ पर कौन बैठे हैं, आपके बायर्स बैठे हैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कैंडल को वापस ऊपर की तरफ बाउंस किया, बाउंस किया, बाउंस करते करते उस कैंडल को यहाँ तक दबा दिया, ठीक है, और ये एरिया आपका सीमित रह गया। मतलब कि पहले सेलर्स ने कहाँ तक ले गए, उस कैंडल को यहाँ तक ले गए, लेकिन यहाँ पर से बायर्स ने उसे बाउंस किया और उसे यहाँ तक पहुँचा दिया, ठीक है। तो इसमें किसका पावर ज़्यादा है, तो इसमें बायर्स का पावर ज़्यादा है, क्योंकि इस एरिया में ये सारे कौन बैठे हैं, बायर्स बैठे हैं, जो कि कैंडल को नीचे नहीं आने दे रहे हैं। तो दोस्तों I hope इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों एक लास्ट टॉपिक बचा हुआ है, उस पर थोड़ी चर्चा कर लेंगे, फिर आज आपकी आ, आज की आपकी क्लास जो है बंद करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये जो आपका लास्ट चैप्टर बचा हुआ है इसे हम लोग एक बार समझ लेते हैं, फिर हम आपके आगे थोड़ा सा चार्ट देखेंगे, फिर आपकी क्लास बंद कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों क्या हुआ, यहाँ पर हमने लिखा हुआ है बियरिश और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने लिखा हुआ है बुलिश। इसका मतलब क्या होता है, अब दोस्तों अगर आपकी कोई भी कैंडल अगर रेड है, ठीक है, तो उसे हम लोग क्या करेंगे, उसे हम लोग उसके कलर को देखकर आइडेंटिफाई नहीं कर सकते ना कि वो बियरिश है या बुलिश है। लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ओपन कहाँ पर हुई थी, ओपन आपकी ये हुई थी, ठीक है, और क्लोज कहाँ पर हुई, क्लोज आपकी ये हुई। यहाँ पर आप लोग देखिए कि ओपन हुई, ये यहाँ पर ओपन हुई और इसे बायर्स क्या कर गए करें, बायर्स बायर्स ने यहाँ पर क्या किया, कैंडल को ऊपर ले गए, ठीक है, कैंडल को ऊपर ले गए, लेकिन ऊपर भी सेलर्स बैठे हैं, ऊपर भी सेलर्स बैठे हैं, तो उन्होंने क्या किया, वापस कैंडल को नीचे पुश किया और पुश करते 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 वो यहाँ तक लाए, इस एरिया तक लाए, ठीक है। तो ओपन जहाँ पर ओपन हुई थी उससे भी नीचे कैंडल्स को लाए। तो दोस्तों जब कोई भी कैंडल जैसे यहाँ पर ओपन हुई और उस कैंडल को ओपन होने के साथ साथ नीचे क्लोजिंग तक लाए ऊपर से, तो ये आपकी कैंडल कौन सी हो गई, ये आपकी कैंडल हो गई बियरिश। मतलब कि इसमें यहाँ भी सेलर, यहाँ भी सेलर, ये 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 सारे सेलर्स बैठे हैं और ये आपकी रेड कलर की कैंडल है। तो यहाँ पर सीधी सी बात हो गई, ये आपकी कौन सी कैंडल हो गई, आपकी बियरिश कैंडल हो गई, ठीक है। यहाँ पर ऊपर से लेकर नीचे तक ये सारे कौन है, सेलर्स बैठे हैं, ये सारे सेलर्स एक्टिव हैं, तो ये आपकी हो गई आपकी बियरिश कैंडल, ठीक है। अब ये आपकी जो दूसरी कैंडल है बुलिश कैंडल, इसमें क्या है, इसमें दोस्तों आपके नीचे देखिए यहाँ पर ये ओपन हुआ, ठीक है, ये क्लोजिंग है और ये इसका लो है, ठीक है। अब यहाँ पर ओपन हुई, ओपन होने के साथ साथ ये कैंडल नीचे भी आई, अब नीचे भी आई, ठीक है, तो नीचे आई, यहाँ पर फिर से आपके बायर्स बैठे हैं, तो इन्होंने या इन्होंने क्या किया, इन्होंने फिर से कैंडल को बाउंस बैक किया और ऊपर ले गए, जहाँ पर ओपन हुई उसके भी ऊपर ले गए और ऊपर ले जाकर यहाँ पर इन्होंने क्या किया, क्लोज किया। तो कहने का मतलब क्या है, इसमें यहाँ से लेकर यहाँ तक सारे के सारे कौन बैठे हैं, आपके बायर्स बैठे हैं जो कि कैंडल को ऊपर ले गए। तो ये कैंडल आपकी कौन हुई, बुलिश कैंडल हुई। तो दोस्तों आई होप आज की इस वीडियो में कैंडल से संबंधित सारी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो दोस्तों अगर आपको आ गई हैं तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में भी और आप लोगों को पढ़ाने में भी, हमें भी मेहनत लगती है। तो दोस्तों आप लोग भी हमारे लिए सपोर्ट करिएगा, ठीक है। अब दोस्तों एक लास्ट बात बची है जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपके सामने ये है, आप लोग इसे एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। ये जैसे कोई आपका चार्ट है, ठीक है, इस चार्ट में कैंडल के बारे में एक दो कैंडल देखेंगे, समझेंगे, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अब दोस्तों इसे हम लोग जूम कर लेते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए, इसे जूम किया। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने दिखाई दे रहा होगा ये जो क्या है, ये सारी क्या है, ये सारी आपकी चार्ट पर क्या बनी हुई है, कैंडल्स बनी हुई हैं। जैसे हमने अभी आपको पीछे बताया सेम उसी प्रकार के कैंडल्स हैं यहाँ पर। आप लोग देखिए जैसे कि ये कैंडल्स कौन सी है, ये वाली कैंडल आपकी देखिए दोस्तों बिल्कुल बुलिश कैंडल है, ये रेड वाली नहीं, ये ग्रीन वाली जो कैंडल है आपकी बिल्कुल बुलिश कैंडल है, ऊपर से नीचे तक बिल्कुल बिल्कुल आपकी ग्रीन कैंडल है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए इस एरिया में, ये जो एरिया है इस कैंडल में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि ये कैंडल रेड तो है, ठीक है, रेड तो है, लेकिन ये कंट्रोल में किसके है, ये दोस्तों आपके बायर्स के कंट्रोल में कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों नीचे की बिक जो है वो काफ़ी लंबी है और मतलब कि नीचे से इसे क्या किया गया है, इसे पुश किया गया है, मतलब यहाँ पर आपके बायर्स एक्टिव हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार आप ऊपर वाली कैंडल देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपकी ये कलर की जो कैंडल है, ठीक है, ये आपकी ग्रीन कैंडल तो है, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर बिग देखिए दोस्तों किस साइड में ज़्यादा बड़ी है, आपकी ऊपर की साइड में बिग ज़्यादा लंबी है। तो दोस्तों ये ग्रीन होने के साथ साथ ये अभी किसके कंट्रोल में कह सकते हैं, इसे आप सेलर के कंट्रोल में कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जितनी बड़ी बॉडी है उसके मुकाबले बिग ऊपर की साइड में ज़्यादा लंबी है। तो जिस साइड में बिग ज़्यादा लंबी होती है उस साइड के एरिया को हम लोग, जैसे कि मान लीजिए ऊपर की साइड में बिग लंबी है तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, इसे हम लोग सेलर की कैंडल बोल सकते हैं। और अगर नीचे की साइड में बिग ज़्यादा लंबी है तो इसे हम लोग क्या कह सकते हैं, इसे हम लोग बायर्स की कैंडल बोल सकते हैं। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम आपका ना लेते हुए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाइए, साथ ही साथ सब्सक्राइब का बटन भी ज़रूर दबाइए। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।